Hello learners, welcome to DAX function series. आज की इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन की बात करेंगे जिसका नेम है LOOKUPVALUE. LOOKUPVALUE आपके फिल्टर फंक्शन की कैटेगरी के अंडर आता है। इन फंक्शन में क्या-क्या पैरामीटर्स पास होते हैं और प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ इस फंक्शन को एक्सप्लोर करेंगे। तो आप वीडियो के एंड तक मेरे साथ बने रहें। मैं शालिनी स्वागत करती हूँ आपका Learnerz Academy में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पे इस फंक्शन को इम्प्लीमेंट करने के लिए मेरे पास दो टेबल्स हैं। पहले हम समझते हैं कि ये फंक्शन कैसे काम करेगा। फर्स्ट मेरे पास जो टेबल है जिसमें नेम और डिपार्टमेंट लिखे हुए हैं, इस फंक इस पूरे टेबल को मैंने नेम दिया है डिपार्टमेंट। सेकंड मेरे पास है जिसमें नेम और सेल है। कुछ नेम्स यहाँ पे कॉमन है और कुछ डिफरेंट है। तो इस वाले टेबल का जो नेम है वो है एम्प्लॉय। आपका LOOKUPVALUE Function का काम क्या होता है? किसी दूसरे टेबल से कॉलम की वैल्यूज़ को फेच करना। अब देखिए, जो एम्प्लॉय टेबल है, मैं चाहती हूँ कि यहाँ पे मेरा एक नया कॉलम ऐड हो जाए जिसका नेम क्या हो, डिपार्टमेंट हो, और इस कॉलम के अंदर जो वैल्यूज़ आएंगी वो कहाँ से आएंगी, आपके इस वाले टेबल से, डिपार्टमेंट टेबल से। जैसे फर्स्ट है सुसैन का डिपार्टमेंट है IT, तो यहाँ पे IT आ जाए। हरीश है, हरीश का डिपार्टमेंट अकाउंट्स है, तो यहाँ पे अकाउंट्स आ जाए। तो इस तरह की जब भी आपकी रिक्वायरमेंट होती है कि आपने दूसरे टेबल से वैल्यूज़ को फेच करना है और अपने टेबल में लेके आनी है, उस टाइम पे हम यूज़ करते हैं LOOKUPVALUE. ये सिमिलरली वैसे ही काम करता है जैसे हमारे एक्सेल में वी लुकअप काम करता है। तो अब हम इस कंसेप्ट को यूज़ करते हैं और चलते हैं अपने पावर बीआई में। तो पावर बीआई में आप देख सकते हैं यहाँ पे टेबल व्यू है, ये है मेरा एम्प्लॉय टेबल। इसमें आपको दो कॉलम्स हैं, नेम है, सेल्स है। अब मैं यहाँ पे चाहती हूँ कि एक कॉलम ऐड हो जाए जिसमें हमारा कि डिपार्टमेंट जो है वो डिस्प्ले हो। तो उसके लिए हम यहाँ पे न्यू कॉलम पे क्लिक करेंगे। तो इसका नेम अगर आपने चेंज करना है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अब हम यूज़ करेंगे अपना फ़िल्टर फंक्शन जो कि है LOOKUPVALUE.
LOOKUPVALUE में आपके जो पैरामीटर्स पास होते हैं, फर्स्ट पैरामीटर है result column name. Result column name का मतलब है कि आप कहाँ से डेटा लेके आना चाहते हैं और यहाँ पे क्या दिखाना चाहते हैं। अब मुझे यहाँ पे क्या दिखाना है, डिपार्टमेंट इन सभी एम्प्लॉयज़ के। तो ये डिपार्टमेंट्स कहाँ से लेंगे हम, दूसरे टेबल से जिसका नाम है डिपार्टमेंट। तो मुझे यहाँ पे डिपार्टमेंट टेबल से क्या लेके आना है, डिपार्ट। ये कॉलम का नेम है जिसमें उसके डिपार्टमेंट्स जो हैं वो लिखे हुए हैं। ये तो हो गया हमारा research column name. Then comma, second parameter है सर्च कॉलम नेम। अब आपको डिपार्टमेंट तो यहाँ पे लेके आना है, लेकिन आपने सर्चिंग किस बेस पे करनी है। अब देखिए सर्चिंग दोनों में कॉमन कॉलम क्या है हमारा, नेम। इसी के बेस पे हमारी जो है दोनों टेबल्स में सर्चिंग होगी। तो सबसे पहले हम वो टेबल का नेम लिखेंगे जहाँ से हमने डेटा लेना है। तो डेटा लेना हमने कहाँ से है, डिपार्टमेंट टेबल से। और यहाँ पे कौन सा हमें कॉलम चाहिए, नेम, कॉमा। नेक्स्ट है सर्च वैल्यू। ये है सर्च कॉलम नेम, ये है सर्च वैल्यू। अब देखिए सर्च कॉलम नेम और सर्च वैल्यू में जो आपने कॉलम का नेम है वो सेम होगा, लेकिन यहाँ टेबल्स डिफरेंट। पहले में हमने वो देना है जहाँ से आप डेटा लेना है उस टेबल नेम। अब यहाँ पे होगा कि आप जो डेटा है वो किस टेबल में स्टोर करना चाहते हैं और उस टेबल का जो कॉमन कॉलम है वो क्या है। अब इसमें भी आपका नेम है और इस वाले टेबल का नेम क्या है, एम्प्लॉय, और यहाँ पे आ जाएगा नेम। अभी के लिए मैं यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज कर रही हूँ और एंटर प्रेस करेंगे। तो देखिए रिज़ल्ट में हमारे पास कुछ यहाँ पे एंट्रीज जो हैं वो ब्लैंक आई हैं। तो इसका रीज़न क्या है, जैसे ये नेम है हनी, रुचि, कशिश, ये हमारे इस टेबल में एग्जिस्ट कर रहे हैं एम्प्लॉय नाम की टेबल में, लेकिन ये सारे नेम्स आपके डिपार्टमेंट टेबल में नहीं है, जिसकी वजह से उनका जो यहाँ पे डिपार्टमेंट है वो फैच होकर नहीं आया है। अब अगर आप चाहते हैं कि जो हमारे ब्लैंक हैं वहाँ पे आप कुछ लिखना चाहते हैं, उसके लिए हम नेक्स्ट पैरामीटर यूज करते हैं, that is alternate result. Alternate result हमें क्या बताता है कि अगर कोई आपका सेल ब्लैंक आए यहाँ पे तो आप उसमें क्या एंटर कर सकते हैं। तो मैंने डबल कोट्स के अंदर लिखा नोट फाउंड, ब्रैकेट मैंने क्लोज की, एंटर।
देखिए जहाँ जहाँ पे वो नेम मैच नहीं हुए हैं हमें वहाँ पे क्या मिल गया, नॉट फाउंड। तो इस तरह से काम करता है हमारा LOOKUPVALUE Function. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है और हर एक dax यूज़र को ये फंक्शन के बारे में पता होना चाहिए। तो आज की वीडियो में हमने सीखा हमारा बहुत ही important function lookup value. Next videos में हम नेक्स्ट फंक्शंस को कवर करेंगे। टिल देन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, डू सब्सक्राइब माय चैनल, क्योंकि इस चैनल पर रोज़ रात आठ बजे आपको एक इन्फॉर्मेशन देखने को। Thanks for watching this video, keep supporting us.